हेलो बच्चों, नमस्कार। तो मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. आज मैं आपको जानकारी देने आया हूं राजस्थान में जीएनएम कोर्स में एडमिशन के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया चल रही है और अभी थर्ड राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट हुई है और इस पर मैं जानकारी देने आया हूं। सेशन 2023 के लिए इस बार राजस्थान में काउंसलिंग में काफ़ी देरी हुई है। यह काउंसलिंग बहुत पहले ही कंप्लीट हो जानी चाहिए थी, दिसंबर तक यह काउंसलिंग कंप्लीट होनी थी, लेकिन इस बार लगभग तीन से चार महीने काउंसलिंग लेट हो रही है। और अब ये राजस्थान में जीएनएम काउंसलिंग का बच्चों को एक और चांस दिया गया है। जितने भी जीएनएम के कॉलेजों में खाली सीट है, उन खाली सीटों में एडमिशन के लिए यह थर्ड राउंड की ऑनलाइन काउंसलिंग शुरू हो गई है। प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूं कि थर्ड राउंड की काउंसलिंग कौन करवा पाएगा, कैसे कॉलेज की चॉइस भरनी है, क्या इसमें कॉलेज चेंज होगा कि नहीं होगा, क्या कोई कॉलेज छोड़ पाएगा कि नहीं छोड़ पाएगा, कितनी गवर्नमेंट कॉलेजों में सीट खाली है, कितनी प्राइवेट कॉलेज में सीट खाली है। जिन बच्चों ने पहले काउंसलिंग करवाई लेकिन कॉलेज ज्वाइन ही नहीं किया, क्या उनको मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इन सभी मुद्दों पर हम बात करेंगे और इसके बाद काउंसलिंग होगी कि नहीं होगी इस पे भी बात करेंगे। कॉलेज अलॉट कब होंगे, डॉक्यूमेंट क्या चाहिएंगे, मेरिट क्या रहेगी, आर्ट्स के बच्चों को काउंसलिंग करानी चाहिए कि नहीं करानी चाहिए, बायो वाले बच्चों को जीएनएम थर्ड राउंड कराना चाहिए या बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए। इन सभी मुद्दों पर मैं बात करने वाला हूं। मेरे प्यारे बच्चों, मेरी बात को बड़े ध्यान से सुनना। राजस्थान में ये बेटा जीएनएम की जो काउंसलिंग है, पहले तो कौन सी वेबसाइट पर चलेगी, पहले आप वो वेबसाइट याद रखना हमेशा। बेटा वेबसाइट का जो नाम है वो क्या है, Rajswasthya dot nic dot in. इस वेबसाइट पर जाओगे तो इस वेबसाइट के होम पेज में राइट साइड में आपको लिखा हुआ मिलेगा जीएनएम 2023-2024। आपको इस आइकन पे क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करोगे तो काउंसलिंग की सूचना मिल जाएगी।
दूसरी बेटा जो बड़ी बात है वो है, दूसरी जो काउंसलिंग के लिए बेटा वेबसाइट है वो है raj G N M dot Raj Rajasthan dot G O V dot in, ये सेकंड वेबसाइट है। और तीसरा, आप बेटा एस एस ओ पोर्टल पर जाकर के भी एस एस ओ पोर्टल को खोल के वहां राज जीएनएम के नाम से आपको वेबसाइट मिलेगी, उस पे जाके भी अपना कॉलेज का चॉइस भर सकते हो। तो तीन जगह है काउंसलिंग की सूचना और ऑप्शन फॉर्म भरने के लिए। और किसी बच्चे को काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी दिक्कत होती है तो ये राज स्वास्थ्य का जो राज जीएनएम बोर्ड है जो आपकी काउंसलिंग करवाता है, इस बोर्ड की ये बच्चों सूचना आप देख सकते हो। ये आपके राज जीएनएम बोर्ड की ईमेल आईडी है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप इस पे मेल कर सकते हो। देखो raj G N M दो हज़ार बीस इक्कीस at the rate Gmail dot com और एक नंबर इन्होंने दे रखे हैं nine double zero one five four nine triple five. ये बच्चों राज जीएनएम के नंबर है, राजस्थान के जीएनएम डिपार्टमेंट के नंबर है, ठीक है ना। अब बच्चों मैं आपको लेके चलता हूं उस नोटिस पे जो अभी आया है, काउंसलिंग का जो शेड्यूल आया है बच्चों वो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। शेड्यूल में इन्होंने बच्चों डेट क्या दी है पहले मैं डायरेक्ट बता दूं। राजस्थान में जीएनएम के तीसरे राउंड की जो ये काउंसलिंग है बच्चों, ये स्टार्ट हो रही है आपकी 6 अप्रैल 2024 से 9 अप्रैल 2024 तक। देखिए उपरोक्त विषय अंतर्गत लेख है कि जीएनएम काउंसलिंग 2023-24 की तृतीय काउंसलिंग पूर्ण की जानी है। इस संबंध में अभ्यर्थियों से ऑनलाइन ऑप्शन फॉर्म दिनांक 6 अप्रैल से 9 अप्रैल तक भरे जाएंगे। मतलब कि बच्चों 6 से लेकर के बेटा 9 अप्रैल तक, 6 से लेकर के 9 अप्रैल तक आपको कॉलेज की क्या भरनी है बेटा, चॉइस भरनी है। कॉलेज की क्या भरनी है बेटा, चॉइस भरनी है। ओके, वेरी गुड। अब देखो बेटा, अब मैं आपको वेबसाइट पर लेके जा रहा हूं। ये अपना वेबसाइट है बेटा ऑफिशियल, ये देखिएगा, ये राज स्वास्थ्य की ऑफिशियल वेबसाइट है बेटा। इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जब आप राज स्वास्थ्य खोलते हो तो वेबसाइट ऐसे खुलेगी। इस वेबसाइट पे राइट साइड में यहां पर लिखा हुआ दिखेगा जीएनएम 23-24, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करोगे ने तो यहां लिखा हुआ आएगा जीएनएम 23-24। इस पे बेटा आपको दो आदेश दिखेंगे। पहला आदेश है आपका क्रमांक 121 और दूसरा 122। ये 5 अप्रैल के हैं दोनों ही। अब बच्चों देखिए, जो सबसे ऊपर वाला है इसमें तो बच्चों जो कॉलेजों में सीटें खाली है ना, उनका विवरण है। गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज में कितनी सीट अभी रिक्त है, इनकी जानकारी है। और जो नीचे वाला 122 नंबर ऑर्डर है, इसमें बच्चों काउंसलिंग का ऑर्डर है। इसमें यह कहा गया है कि भाई जो है आप काउंसलिंग शुरू करवाइए। यह सूचना दी हुई है थर्ड काउंसलिंग का ऑप्शन फॉर्म भरने के संबंध में। इन्होंने 9 अप्रैल तक, 6 से 9 अप्रैल तक काउंसलिंग चलेगी, ये सूचना डाल दी है। इन्होंने कहा है तृतीय काउंसलिंग हेतु अभ्यर्थियों को राजस्थान के समस्त जीएनएम प्रशिक्षण केंद्रों में अपने सुविधा अनुसार प्रवेश हेतु ऑप्शन फॉर्म भरे जा सकेंगे एवं 10 जिलों की बाध्यता नहीं होगी। साथ ही राजकीय और निजी संस्थानों हेतु प्राथमिकता के आधार पर ऑप्शन फॉर्म भरना होगा। यानी बच्चों, इस तृतीय काउंसलिंग में जो भी अभ्यर्थी ये काउंसलिंग करवाएगा वो अपने मनपसंद कोई भी कॉलेज को भर सकता है और कितने भी जिलों की कॉलेज भर सकता है। 100 कॉलेज भर सकते हो, 50 भर सकते हो, 10 भर सकते हो, 5 भर सकते हो, है कि नहीं? पहले 10 जिलों की बाध्यता थी, अब वो भी नहीं है थर्ड राउंड में, है ना? बिल्कुल जी। अब देखो बच्चों, ये तो ऑर्डर की बात हो गई। अब मैं खाली सीटों का विवरण बता रहा हूं, कितनी सीटें खाली है ये देखना। आप जान करके चौंक जाओगे बच्चों, आप सोचोगे कि सर क्या इतनी सीटें खाली हो सकती है। देखो, जीएनएम प्रशिक्षण सेकंड काउंसलिंग के बाद प्रशिक्षण केंद्र में चयनित किए गए अभ्यर्थियों की पूर्ण सूचना विभाग को दी गई और इसके बाद में हमने जो है जो डेटा इकट्ठा किए वो बच्चों नीचे लिस्ट में दिए हुए हैं। तो इन्होंने ये कहा है बच्चों कि हम जो नीचे लिस्ट दे रहे हैं, इस लिस्ट में सेकेंड राउंड के बाद जितनी सीटें खाली रह गई है उन खाली सीटों का विवरण है। पहले बच्चों ये गवर्नमेंट के कॉलेज है, मैं पहले दिन से आपको बोल रहा था जीएनएम में थर्ड राउंड के अंदर भी गवर्नमेंट सीटें खाली रहेगी और मैंने कहा था लगभग 50 से लेकर 100 गवर्नमेंट की सीटें आपको खाली मिलेगी मिलेगी। तो अभी भी खाली है। तो जिन भी बच्चों को गवर्नमेंट कॉलेज अभी तक नहीं मिला है, जिनको केवल जीएनएम का गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, वो जरूर काउंसलिंग कराइए और गवर्नमेंट कॉलेज भरिए। लेकिन जिनके परसेंटेज बहुत कम है, वो गवर्नमेंट टॉप पे भरिए और बाकी प्राइवेट भी ऑप्शन में भरिए। देखो बच्चों, किस कॉलेज में कितनी सीट खाली है बता देता हूं, है ना। गवर्नमेंट कॉलेजों की सूचना मैं यहां बोर्ड पे पहले ही दे देता हूं, मैं लगा चुका हूं इधर। ये आप देखिए बच्चों, ये मैं कॉलेज वाइज आपको अपडेट दे रहा हूं, आप थोड़ा ध्यान दीजिए। सबसे पहला बेटा कॉलेज है government college Barmer. Government college Barmer में तीन सीट खाली है बेटा। कितनी सीट खाली है? तीन। फिर है आपका गवर्नमेंट कॉलेज भरतपुर, दो सीट खाली है यहां पे। फिर है गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर, इसमें आपकी चार सीट खाली है, तो अजमेर में काफी अच्छी सीट खाली है, है ना। फिर है बच्चों आपका भीलवाड़ा का कॉलेज, दो सीट खाली है। पाली वाला कॉलेज तीन सीट खाली है। अलवर में तो केवल एक ही सीट खाली है। सीकर में कोई भी सीट खाली नहीं है सीकर वाले कॉलेज में। बीकानेर में भी काफी बढ़िया स्थिति है, चार सीट खाली है बच्चों। सबसे ज्यादा सीट खाली है जालोर में। जालोर के जीएनएम के कॉलेज में दस सीट खाली पड़ी है बच्चों। तो जो जालोर का कॉलेज जिनको लेना है वो इसे टॉप पे भरना। फिर केकड़ी अजमेर में भी चार सीट है, ये भी बढ़िया बात है। फिर बच्चों जोधपुर में तो केवल एक ही सीट खाली है। फिर कोटा है, कोटा में बेटा चार सीट खाली है आपकी। फिर गंगानगर में भी काफी बढ़िया छह सीटें खाली पड़ी है। और बच्चों फिर उदयपुर, उदयपुर में चार सीट खाली है। बांसवाड़ा में एक भी सीट खाली नहीं है बेटा। और फिर लास्ट में सोलह नंबर पे एसएमएस कॉलेज जयपुर, और बेटा इस जयपुर वाले कॉलेज में आठ सीट खाली है। कितनी? आठ सीट, तो इसमें भी काफी बढ़िया है। तो सबसे ज्यादा सीटें कौन से गवर्नमेंट कॉलेज में खाली है बताओ? एक तो जालोर वाले गवर्नमेंट कॉलेज में बेटा, जालोर में आपकी दस सीट पड़ी है खाली। फिर जयपुर का जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज, फिर गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज जो आपका एसएमएस कॉलेज है ना बेटा जयपुर का, जयपुर वाले कॉलेज में आठ सीट खाली पड़ी है। फिर आपका नेक्स्ट है श्री गंगानगर, है ना, और गंगानगर वाले कॉलेज में छह सीट आपकी खाली पड़ी है, ये देख सकते हैं आप। बाकी चार सीट उदयपुर में भी है, चार कोटा में भी है, और चार केकड़ी में भी है, और चार बीकानेर में भी है, और चार अजमेर में भी है। तो ये चार चार सीट वाले तो बहुत हैं भाई। केकड़ी, फिर अजमेर, फिर कोटा, फिर बीकानेर और फिर उदयपुर बेटा।
ये वो गवर्नमेंट कॉलेज हैं जिनमें चार चार सीट क्या पड़ी है आपकी खाली, है ना बच्चों। तो देखो ना, 20 तो यही हो गई, 10 या 30 और 10 40 45, लगभग आपके 70-80 सीटें अब भी खाली पड़ी है बेटा। तो ये वो कॉलेज हैं जिनमें सबसे ज्यादा सीट खाली है। तो जब गवर्नमेंट कॉलेज भरो ना तो एक नंबर पे जालोर, 2 पे एसएमएस, 3 पे गंगानगर, 4 पे केकड़ी, फिर 5 पे अजमेर, 6 नंबर कोटा, 7 नंबर बीकानेर, 8 नंबर उदयपुर। अब सुन लो मेरी बात, जरूरी नहीं है कि इसी क्रम में भरना हो। अगर आपको जालोर नहीं चाहिए तो जालोर को एक पे भरना ही मत। अगर आपको केकड़ी चाहिए तो एक नंबर पे केकड़ी भरो, आपके नजदीक कोटा है तो एक नंबर पे कोटा भर दो। वो आपको सुविधा के अनुसार भरना है, मैं तो बता रहा हूं सीटों के अनुसार, है ना। बिल्कुल जी। तो क्या गवर्नमेंट सीटें खाली हैं? जी हाँ, बिल्कुल खाली हैं। 3 और 2 5 और 4 9, 9 और 2 11, 1 12 और 3 15, 15 और 10 25, ये 30, 30 और 3 33 और 1 34, ये 38, 38 और ये 44, 44 और ये आपके 50, ये 58, तो लगभग 60 सीटें खाली पड़ी है, है ना। कितनी सीटें खाली है गवर्नमेंट में? 60 सीट खाली है बेटा। गवर्नमेंट कॉलेजों में कितनी सीट खाली है? जीएनएम के गवर्नमेंट कॉलेजों में 60 सीट खाली है बेटा। दो ऐसे कॉलेज है जिनमें सीटें खाली नहीं है, एक तो सीकर और दूसरा आपका बांसवाड़ा, है ना। सीकर में 0 है और बांसवाड़ा में भी 0 है। अब रही बात प्राइवेट कॉलेज की। अब बेटा प्राइवेट तो इतने ज्यादा कॉलेज हो चुके हैं, मैं कुछ प्राइवेट कॉलेजों को तो बेटा दुकान कहूंगा। अब आप कहोगे सर आप इतना कठोर शब्द क्यों काम में ले रहे हो? मैं इसलिए काम में ले रहा हूं बेटा, कुछ प्राइवेट कॉलेज इस बार पहली बार खुले हैं जिनका 4-6 महीने पहले मान्यता आई है, 2-2 4-4 कमरों में चल रहे हैं, या जहां पहले से कोई स्कूल चल रही थी वहीं जीएनएम का कॉलेज चला रहे हैं वो लोग। कोई हॉस्पिटल का अता पता नहीं, कोई फैकल्टी नहीं, कोई आईएनसी की मान्यता नहीं। ऐसे तो प्राइवेट कॉलेज में भाई एडमिशन लेना ही मत। तो जो नया कॉलेज है न्यू, है ना, या जिसके पास आईएनसी की मान्यता नहीं है, नहीं है, या जो कॉलेज किसी गांव में है, गांव या छोटे कस्बे के अंदर कोई कॉलेज है तो उनमें एडमिशन नहीं लेना, ध्यान रखना। या किसी कॉलेज में, अगर किसी कॉलेज में बेटा 80 परसेंटेज या 90 परसेंटेज सीट खाली है तो आप समझ लो वो कॉलेज अच्छा नहीं है। क्यों? क्योंकि पहले राउंड के अंदर और दूसरे राउंड के अंदर उनकी सीटों पर बच्चे तो भेजे गए थे, फिर भी उस प्राइवेट कॉलेज में नब्बे नब्बे परसेंटेज सीट खाली पड़ी है, अस्सी प्रतिशत सीट खाली है। इसका मतलब उस प्राइवेट कॉलेज में कोई ना कोई कमी है। अगर उस कॉलेज में कमी नहीं होती तो उसमें सीटें इतनी खाली नहीं होती। तो प्राइवेट कॉलेज नहीं भरें, है ना। कौन से प्राइवेट कॉलेज नहीं भरें? ऐसे ऐसे प्राइवेट कॉलेज नहीं भरें। पहला पॉइंट, जिनके अंदर 80 से 90 प्रतिशत सीट खाली हो वो नहीं भरना है। अब आप कहोगे सर अच्छी बात है ना, ज्यादा सीट खाली है। अरे भाई ज्यादा सीट खाली है तो अच्छी बात नहीं है। उस कॉलेज में बच्चे पहले राउंड में गए थे, ज्वाइन नहीं किया क्योंकि कमियां थी। दूसरे राउंड में गए थे, ज्वाइन नहीं किया क्योंकि कमियां थी। अगर किसी कॉलेज में कमी नहीं होती ना तो उसमें तो पांच दस पंद्रह सीट ही खाली मिलेगी आपको। अच्छे कॉलेज होंगे तो उनमें सीटें कितनी खाली मिलेगी, पांच दस पंद्रह, है कि नहीं। दूसरी बात है, ऐसा प्राइवेट कॉलेज जो इस बार नया खुला है, जो पहली बार खुला है, उसमें एडमिशन नहीं लेना। ऐसा प्राइवेट कॉलेज जिसकी आईएनसी से मान्यता नहीं है, जिसकी केवल राजस्थान से आरएनसी से मान्यता है, है ना, आईएनसी से मान्यता नहीं है, ऐसे कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना। चौथा पॉइंट है, जो कॉलेज किसी गांव में है, छोटे कस्बे में है या शहर से बहुत दूर है। बहुत सारे कॉलेज है जिनमें लिखा हुआ है जयपुर, लेकिन वो जयपुर से 70 किलोमीटर दूर पड़े हैं। लिखा हुआ है उदयपुर, 40 किलोमीटर दूर है। लिखा हुआ है जोधपुर, 50 किलोमीटर दूर है। ऐसे कॉलेजों में एडमिशन नहीं लेना बेटा, है ना। तो कॉलेज भरने से पहले सावधानी रखें। तो कैसे कॉलेज भरने हैं देखो, ध्यान रखना। जीएनएम के जब भी कॉलेज भरते हो, काउंसलिंग बेटा आज से स्टार्ट है आपकी, आज दिन में या आज शाम तक ऑप्शन फॉर्म भरने का लिंक चालू हो जाएगा। आज आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है। ऑप्शन फॉर्म का लिंक, ऑप्शन फॉर्म का लिंक शाम तक, शाम तक स्टार्ट होगा।
ठीक है ना बेटा, डरने वाली कोई बात नहीं, काउंसलिंग में मैं बहुत मदद करूंगा आपकी। हाँ, पहले तो कौन सा कॉलेज भरना, जब भी कोई प्राइवेट कॉलेज भरते हो तो उसकी आईएनसी से मान्यता होनी चाहिए। वो मैं अभी लिस्ट आपको दे दूंगा, टेलीग्राम पे भी लिस्ट डाल दूंगा, लिस्ट देख लेना, ठीक है। और उस लिस्ट में जिस जिसका नाम हो वही कॉलेज भरना। दूसरा, टॉप सिटी का कॉलेज भरें। टॉप सिटी का मतलब है जयपुर है, जोधपुर है, उदयपुर है, सीकर है, कोटा है, है ना। ऐसे जो अच्छी सिटी है जहां स्टडी का माहौल है, पढ़ाई का माहौल है, उन शहरों में आपको एडमिशन लेना है। अजमेर है, बीकानेर है, है ना, चूरू है। तो इस तरह की सिटी जो है बेटा, इनमें आपको एडमिशन लेना है। फिर है एक से कॉलेज कितनी भरें, कॉलेज बच्चे पूछते हैं कितनी भरें, तो बेटा एक भी भर सकते हो, दस भी भर सकते हो, सौ भी भर सकते हो, एक सौ पचास भी भर सकते हो, वो आपके ऊपर है। अगर आपके नंबर कम है तो ज्यादा कॉलेज भरनी है, नंबर कम तो कॉलेज अधिक, ये बात याद रख लो आप। पहले गवर्नमेंट कॉलेज और बाद में प्राइवेट भरें। जब भी कॉलेज की चॉइस भरें तो पहले गवर्नमेंट भरनी है और बाद में प्राइवेट। और बच्चों एक बात सुन लो, अगर आपके पास किसी प्राइवेट कॉलेज का फोन आया है और अगर उस कॉलेज वाले ने यह कहा है कि आप हमारा कॉलेज भरना, तो वो कॉलेज तो बिल्कुल मत भरना। अब आप कहोगे सर उन्होंने तो फोन करके गलती कर दी, बेचारे ने फोन के जो पैसे लगे वो पचास पैसे वापस फोन पे करूं क्या? अरे भाई, एक जिसकी जो दुकानदार होते हैं, जिनकी दुकान होती है, वो कहते हैं भाई साहब ये इतने में, ये उतने में, ये उतने में चीजें है ना। तो जिनका नई चीजें दुकान पे बिकती है ना, वो उसे बहुत ज्यादा हल्ला करना पड़ता है, और जिनकी बिकती है वो साइलेंट होके अपना काम करता है। तो जिसका दुकान में माल बिकता है उसकी इज्जत होती है, वहां लोगों को पता होता है ये बंदा सही रेट में देता है, सही चीजें देता है। तो बेटा जो अच्छा कॉलेज होगा उसको फोन करके आपको बताने की थोड़ी जरूरत है, उसका तो अपने आप नाम होगा, है कि नहीं है? अच्छे कॉलेज वाले को क्या किसी को फोन करके बताना पड़ेगा हमारे कॉलेज में आओ ना? तो भाई साहब कुछ ऐसे भी कॉलेज है बेटा जो दिन में पाँच सौ बच्चों को फोन करते हैं। ऐसे कॉलेजों से सावधान रहना। आज वो आपको फोन करके बुला रहे हैं, कल को वो आपसे पूछेंगे भी नहीं। आपको बढ़िया कॉलेज में जाना है, ऐसे वैसे कॉलेज में मत जाना। कोई भी फोन करे, हजार फोन आएंगे आपके पास, है ना। बढ़िया कॉलेज में जाना है, किसी के फोन से ऐसे वैसे कॉलेज मत जाना, ठीक है, बिल्कुल ध्यान रखना बेटा। चलो अच्छी बात है। अब देखो, देखिए मैं आईएनसी की लिस्ट बता रहा हूं, आप, आप देखो बेटा, पहली बात तो सीटें टोटल खाली कितनी है पता है आपको? मैंने गवर्नमेंट वाली तो बता दी, अब प्राइवेट की बताता हूं। आप तो चौंक जाओगे, चौंक जाओगे, डरते क्यों हो? ये जितने भी आर्ट्स के बच्चे हैं ना, जिनके भी, एक तो बात सुन लो मेरी, देखो जीएनएम में प्राइवेट कॉलेज कितने परसेंटेज तक मिलेगा वो भी बता दूं, डर क्यों रहे हो, सारी चीजें बता देता हूं, सुनो, ठीक है ना, सुनो सुनो सुनो, साइंस आर्ट्स सभी के लिए बता रहा हूं। प्राइवेट कॉलेज देखो, जनरल, ओबीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी और दिव्यांग। देखो बेटा, मुझे जहां तक लगता है जनरल कैटेगरी में जिनके लगभग पैंसठ से ऊपर प्रतिशत है, चाहे वो आर्ट्स का है साइंस का है, उसे कॉलेज आराम से मिलेगा। अगर ओबीसी में आपके परसेंटेज बेटा साठ से ऊपर हैं तो जीएनएम का कॉलेज मिल जाएगा। एमबीसी में क्यों मिलेगा इसका कारण बता रहा हूं, क्योंकि इस बार जीएनएम की प्राइवेट कॉलेजों के अंदर साठ से लेकर के सत्तर प्रतिशत सीटें खाली पड़ी है। प्राइवेट कॉलेजों में आधे से ज्यादा सीट खाली है, कुछ ही प्राइवेट कॉलेजों की सीटें भरी गई है बेटा, बाकी ज्यादातर प्राइवेट कॉलेज की सीट खाली पड़ी है, चिंता मत करो। अभी इसके बाद दो और काउंसलिंग होगी, फोर्थ राउंड भी होगा और फिफ्थ राउंड भी होगा, क्योंकि सीटें भरी नहीं जाएगी, समझ रहे हो। अब बच्चों एमबीसी, एमबीसी में लगभग जिनके अट्ठावन प्रतिशत या इससे ऊपर होगा है ना, उनको तो कॉलेज मिल जाएगा। ईडब्ल्यूएस में भी लगभग सत्तावन या उससे ऊपर पर कॉलेज मिलेगा। एससी में पचपन प्रतिशत तक या उससे ऊपर वालों को कॉलेज मिलेगा और एसटी में पचास प्रतिशत से ऊपर वालों को कॉलेज मिलेगा। हो सकता है इससे भी कम परसेंटेज पर मिल जाए। प्राइवेट कॉलेज की बात कर रहा हूं, है ना, प्राइवेट कॉलेज। शर्त यह है कि आपको बीस कॉलेज कम से कम भरने पड़ेंगे। कितने कॉलेज भरने हैं चॉइस में? बीस कॉलेज भरें।
है ना। और बच्चों जब भी आप कॉलेज भरें तो पहले आप जिला फिक्स करो कि आपको, देखो किसी और के कहने से नहीं, अपने मम्मी से अपने पापा से पूछो, आप खुद सोचो आपको कहाँ पढ़ना है। मैं अगर बोल दूं बांसवाड़ा पढ़ना है तो बांसवाड़ा नहीं पढ़ना बेटा, आपको पता है ना आपको आपके लिए नजदीक कौन सा, आने जाने में सुविधा होगी। तीन साढ़े तीन साल पढ़ना है बेटा आपको। आप फिक्स करो कि कौन से प्राइवेट कॉलेज में पढ़ना है। मुझे चूरू पढ़ना है, मेरे चूरू नजदीक है, मुझे जोधपुर पढ़ना है, तो पहले वो जिले फिक्स करो कि अगर मैं नंबर एक जैसे आपने फिक्स किया जोधपुर या किसी ने और ने फिक्स किया उदयपुर, तो पहला जिला ये फिक्स कर लिया। इसके बाद नंबर दो पे एक जिला और फिक्स कर लिया, जैसे कर लिया अजमेर। नंबर तीन पे और जिला फिक्स किया, मान लो पाली। तो फिर कॉलेज जो भी भरो उन दो या तीन जिलों की भरो। आप पूरे राजस्थान की क्यों भरते हो कॉलेज? पंद्रह बीस कॉलेज भरोगे तो उनमें से मिल जाएगी आपको। तो ज्यादा से ज्यादा तीस कॉलेज भर दो बस, फालतू में पूरा कचरा भरने की जरूरत नहीं है। अब देखो बच्चों, अब देखिए आप खुद ही देखोगे तो पता चल जाएगा इतनी सीटें खाली पड़ी है, क्या चिंता कर रहे हो। ये प्राइवेट कॉलेज के हाल है, देख लो आप, ये हाल है, यहां से शुरू हो रहे हैं हाल, बड़े बेहाल है। प्राइवेट कॉलेज में साठ सीट है, तेईस पर एडमिशन हुए हैं, सैंतीस खाली है। ये खाली सीटों की डिटेल है। तीस सीट भरी हुई, पंद्रह खाली, पचास सीट बीस भरी हुई, तीस खाली, सत्तर प्रतिशत सीट खाली पड़ी। ये लो, पचास सीट है, सत्ताईस खाली, तीस सीट अठारह खाली, चालीस सीट बत्तीस खाली। इस भाई साहब के तो आठ ही सीट भरी गई है। कौन सा है ये कॉलेज, ये कौन सा कॉलेज है? इनसे तो दूर ही रहना भाई साहब। आठ सीटें भरी हैं तो अब ये कोई अच्छे कॉलेज तो होंगे नहीं। मैं नाम लूंगा तो फिर कहेंगे विजय सर आपने हमारा नाम ले लिया। मुझे नाम लेने की जरूरत नहीं, आप सब समझदार हो। इस लिस्ट में देख लेना जिनके अंदर ज्यादा सीटें खाली हैं तो समझ लेना वहां मामला अच्छा नहीं है, है ना। हाँ जी मेरे दोस्तों, अब यहां पे ये साठ में से चालीस सीटें खाली, साठ में से चालीस खाली, चालीस में से तीस खाली, साठ में से चालीस खाली, साठ में से चालीस खाली, हालत खराब है इनकी। लेकिन इधर तीस में से दस खाली है। अब इसमें दस खाली है तो ये कौन सा कॉलेज, ये फिर भी ठीक होना चाहिए। ये बूंदी के अंदर है, कोई बूंदी के बच्चे हैं तो अरुणिमा कॉलेज है, उनके लिए ठीक है ये। फिर तीस में से बीस खाली है, साठ में से ये लो भाई साहब साठ की साठ ही खाली पड़ी है इनके तो। अच्छा ये अभी नया नया खुला है एक कॉलेज, ये नया नया खुला है भाई साहब। इस बार जीएनएम के कुछ नए कॉलेज भी खुले हैं।
हाँ जी, इसके बाद में बेटा अब अगर कोई नया कॉलेज खुला है वो वास्तव में अच्छा है तो जरूर उसमें एडमिशन लीजिए। जिनका खुद का हॉस्पिटल है, जिनका अच्छा मेरे दोस्तों क्लासरूम है, अच्छी बिल्डिंग है, बढ़िया फैकल्टी है, तो मैं तो कहता हूं ऐसे कॉलेजों में एडमिशन लीजिए बेटा, भले ही वो फिर गांव में भी क्यों ना हो, अच्छा है तो बिल्कुल उसमें एडमिशन लो। चलो अच्छी बात है। अब इसके बाद बेटा 60 में से 44 खाली, ये आप देखो ना, मतलब सीटें बहुत खाली है, सीटें बेटा बहुत खाली है, आप खुद ही देख लो, ठीक है ना बेटा, बिल्कुल जी, बहुत सीटें खाली है। अब मैं सीधा आ रहा हूं इंडियन नर्सिंग काउंसिल की लिस्ट पे। अब सीटें तो बहुत खाली हैं, ये देख लो आप खुद ही, टोटल कॉलेज कितने हैं वो भी देख लो। अब जीएनएम के कॉलेज बढ़ गए हैं, जीएनएम के 188 कॉलेज हो, हो चुके हैं, 188। सबसे लास्ट में वांगड़ कॉलेज है, 188 कॉलेज है। इनमें टोटल 9595 सीट है, मतलब लगभग 10,000 सीट है। इनमें से 4500 सीटें भरी गई है और 5000 सीट खाली है। और ज्यादातर सीटें गवर्नमेंट कॉलेज की ही भरी गई है, प्राइवेट की तो अभी खाली ही पड़ी है ना भाई। प्राइवेट की टोटल जो सीटें हैं वो लगभग 8000 है, इनमें से 5000 खाली पड़ी है, है ना। अब थर्ड राउंड में ज्यादातर सीटें प्राइवेट कॉलेज की ही भरी जाएगी, ध्यान रख लेना, ठीक है भाई, बिल्कुल जी। तो अब बच्चों आप अपने कॉलेज की चॉइस भरिए। और ये जो जीएनएम की लिस्ट मैं दिखा रहा हूं, ये वो जीएनएम के कॉलेज हैं राजस्थान के जिनके पास आईएनसी की मान्यता है। तो मैं लिस्ट दिखाना शुरू कर दूं। आप अगर ये कॉलेज है ना बच्चों, इनको आप मिस मत करना, ये आईएनसी से मान्यता प्राप्त है। इन कॉलेजों से अगर जीएनएम करोगे तो पूरी इंडिया में कहीं पे भी नौकरी कर पाओगे, है ना। ये देखो, ये विनायक कॉलेज है जयपुर का, वीएस कॉलेज अलवर का, उदयपुर कॉलेज उदयपुर का। जरूरी नहीं है कि ये सारे के सारे इन्हीं में लेना है, इनमें भी जो टॉप सिटी के हैं, अच्छे आपके सिटी के अंदर पड़ते हैं, उनमें लेना है। फिर इनमें भी जो टॉप के हैं मैं बोल दूंगा ये टॉप का है, लिख लेना, एक पेन और कॉपी लेके बैठो। फिर Surendra college Ganganagar, Sunrise college Udaipur, Saint Francis college Ajmer, Shri Ganganagar college Ganganagar, फिर सौरभ कॉलेज राजस्थान, सोनी कॉलेज बहुत अच्छा है, लिख लो आप पेज पे, सोनी कॉलेज है जयपुर में, बढ़िया कॉलेज है। एसएमटी फूला देवी कॉलेज है झोटवाड़ा में। फिर है बेटा सीकर नर्सिंग इंस्टीट्यूट, ये प्रॉपर सीकर में ही है आपकी, ये आप सेलेक्ट कर सकते हो। फिर श्रीनाथ कॉलेज है उदयपुर में।
आगे चलते हैं, श्री साईं बाबा कॉलेज जयपुर, श्री रतनलाल कंवरलाल कॉलेज किशनगढ़ राजस्थान। अब किशनगढ़ का कोई है तो वो आराम से इसे भर सकता है। फिर श्री पार्थ कॉलेज जोधपुर, श्री त्रिपुरा सुंदरी कॉलेज बांसवाड़ा, त्रिपुरा सुंदरी कॉलेज बांसवाड़ा का बच्चा इसे भर सकता है। श्री दिगंबर कॉलेज है, ये भरतपुर में है, है ना, तो भरतपुर के बच्चे जरूर इसे भर सकते हैं। शहनाज कॉलेज है जयपुर के अंदर। फिर है करनी कृपा कॉलेज है, ये पाली में। फिर आपका ये तो गवर्नमेंट का है भाई। फिर आपका ये सत्या साई कॉलेज है सीकर का, सर्वोदय कॉलेज नागौर का। अब जिनको नागौर वाला कॉलेज चाहिए वो ये भर सकता है। संत सुखदेव शाह कॉलेज अलवर का, संस्कार कॉलेज है ये अजमेर का, संजीवन कॉलेज है ये आपका दौसा का, दौसा वाले बच्चे इसको भर सकते हैं। संजीवन कॉलेज जयपुर का, एस एन कॉलेज गंगानगर का, गंगानगर के बच्चे इसे भर सकते हैं। रूप रजत कॉलेज ब्यावड़ का, रेखा कॉलेज मालपुरा, और फिर राम स्नेही कॉलेज आपका भीलवाड़ा, भीलवाड़ा के बच्चे इसे भर सकते हैं। देवली में रामी देवी कॉलेज है, राजस्थान कॉलेज झुंझुनू में, फिर राजस्थान कॉलेज सीकर में, फिर आपका राजस्थान इंस्टीट्यूट ये आपका सिरोही आबू के अंदर है। फिर आर आर कॉलेज है अजमेर में, पूजा इंस्टीट्यूट अजमेर में, पिंक सिटी कॉलेज है जयपुर में, ये भी काफ़ी अच्छा कॉलेज बता रहे हैं। पदम कॉलेज फालना में, नौरंगराम कॉलेज है आपका झुंझुनू में, झुंझुनू वाले बच्चे इसे भर सकते हैं। और ये है बच्चों निरोग धाम स्कूल, ये अकलेरा आपका। इसके बाद निम्ट कॉलेज है जयपुर का, ये भी अच्छा बता रहे हैं लेकिन थोड़ा बाहर है। फिर निम्स कॉलेज है आपका, ये भी जयपुर में है, ये आप भर सकते हो। निम्स तो काफ़ी बड़ी यूनिवर्सिटी भी है और आईएनसी से इनकी मान्यता भी है। नवजीवन निम्स में शायद अलग से एडमिशन होता है, इनका अलग से फॉर्म आता है। मयूराक्षी कॉलेज जोधपुर में अच्छा है, मयूराक्षी भर सकते हैं जोधपुर वाले बच्चे। फिर मारुति कॉलेज है चूरू वाले बच्चे भर सकते हैं। मरुधर कॉलेज कुचामन सिटी में है। माई खदीजा अच्छा कॉलेज बता रहे हैं जोधपुर में है। फिर महात्मा ज्योतिबा फुले कॉलेज चोमू में है। महात्मा गांधी आपका जयपुर में है, है ना। तो ये बच्चों कॉलेज है। महाराणा प्रताप है जयपुर में, माँ गायत्री कॉलेज उदयपुर में, एमडी मिशन कॉलेज है आपका, है ना, ये कोटा के अंदर है एमडी मिशन, ये आप बिल्कुल कोटा वाले बच्चे भर सकते हैं, अच्छा है। एमएन कॉलेज है बीकानेर में, ठीक है ये कॉलेज भी। इसके बाद में बच्चों एमबी कॉलेज डूंगरपुर में है, लॉर्ड शिवा कॉलेज जोधपुर में भर सकते हो आप। केशव कॉलेज है जयपुर में। फिर आपका करुणा कॉलेज है बच्चों हनुमानगढ़ में, जुबिन कॉलेज गंगानगर में, जयपुर हॉस्पिटल और कॉलेज ये जयपुर में है बच्चों। जय दुर्गा काफ़ी अच्छा कॉलेज बता रहे हैं, जयपुर में भर सकते हो आप।
जे आर इंस्टीट्यूट है सांगवारा में। फिर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस, ये बहुत शानदार कॉलेज है सीतापुरा में, बहुत ही शानदार है, भर लेना। इसका स्वास्थ्य कल्याण नाम भी है, स्वास्थ्य कल्याण भी बोलते हैं इसको, सीतापुरा वाला institute of medical technology and nursing education, बढ़िया है, ज़रूर भर लेना। हेल्थ हाइजीन ये आपका तिजारा में है। फिर है बच्चों आपका एस सी टी स्कूल है ना, बारह। फिर है आपका जीएनएम ट्रेनिंग, ये चित्तौड़गढ़ के अंदर है। इसके बाद में आगे चलते हैं, ये ग्लोबल है, सवाई माधोपुर वाले भर सकते हैं। ग्लोबल आपका सिरोही में भी है, सिरोही वाले भर सकते हैं। जीनियस कॉलेज भीलवाड़ा में है, गीतांजलि कॉलेज उदयपुर में है, गायत्री कॉलेज उदयपुर में, गौरव कॉलेज चोमू में। फिर आपका आगे चलते हैं, चंद बिहारी कॉलेज है, ये आपका जयपुर में। और फिर चंबल स्कूल है आपका बूंदी में, बूंदी वाले बच्चे भर सकते हैं। बियानी कॉलेज, ये भी बढ़िया बता रहे हैं बच्चों, भर सकते हो आप, बियानी अच्छा कॉलेज है। फिर बिरला कॉलेज भी अच्छा है, पिलानी के अंदर है। फिर एसोसिएट ग्रुप है, ये आपका जोधपुर के अंदर है, लेकिन ये गवर्नमेंट का है। आशा देवी अरियंत है ना, अरियंत कोटा में है बच्चों। अनुपमा है आपका सीकर, सीकर में है। अन्नपूर्णा भी सीकर में अच्छा है, आप भर सकते हो। अनंता कॉलेज राजसमंद वाले भर सकते हैं। एम्बेसी कॉलेज है ये जयपुर में। इसके बाद में बच्चों, इसके बाद में अखिल भारतीय, ये तो लिस्ट में होगा नहीं। तो अभी जो मैंने लिस्ट बताई है ना बच्चों, इसमें जिनके नाम है ना, वो प्राइवेट कॉलेज आप ऊपर पे भरना, इनमें से सेलेक्ट कर लो। मान लो आपको जोधपुर के कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो इस लिस्ट में जो जोधपुर के हैं उनकी अपनी लिस्ट बना लो, चार पांच कॉलेज जितने भी है उनको जोधपुर के कॉलेज अगर है ये और आपको जोधपुर के चाहिए तो वो टॉप पे भरो। अगर आपको जयपुर के भरने हैं तो इनमें से टॉप सिटी के, देखो अगर कोई कॉलेज के आगे लिखा हुआ है विलेज पोस्ट, तो समझ लेना वो सिटी से बाहर है। और कोई भी कॉलेज के एड्रेस में लिखा हुआ है कि ये सर्किल ये कॉलोनी, तो समझ लेना वो सिटी में है ना, बिल्कुल। तो ये बड़ी बात है। और बाकी बच्चों आप सब समझदार हो, और फिर भी मैं तो बताता रहूंगा, समझाता रहूंगा, मेरा तो यही काम है, गलत रास्ते पे मैं जाने नहीं दूंगा। बच्चों मैं जब ये नाम बताता हूँ, बहुत सारे कॉलेज हैं, उनको बड़ा ही दर्द होता है और वो अलग-अलग तरह से मेरे ऊपर दबाव भी बनाते हैं कि आपकी हिम्मत कैसे हो गई, हमारे कॉलेज का क्यों नाम लिया आपने, हमारे कॉलेज में कम सीटें हैं तो क्या हुआ।
है ना, हमारे कॉलेज में कम सीटें भरी गई है, ज़्यादा खाली है तो तुम्हें क्या दिक्कत है, हमारा नाम हटाओ। अलग अलग तरह के पहले भी बीएससी नर्सिंग को लेकर के प्रेशर आए हैं, क्योंकि बेटा अगर कोई कॉलेज वास्तव में अच्छा काम नहीं करता है और आज अपन उसकी बात नहीं करेंगे तो वहाँ जाने के बाद बच्चे को पता चलता है और फिर बच्चा बड़ा ही मतलब दुखी होता है। ऐसे कुछ कॉलेज है बच्चों जहाँ क्या होता है, बच्चा जब एडमिशन लेने जाता है तो वो फीस कम लेते हैं और बाद में क्या करते हैं, और ज़्यादा ड्रेस के नाम पे, लाइब्रेरी के नाम पे, कौशल मनी के नाम पे, अलग अलग तरह से पैसे लिए जाते हैं, किराए के नाम पे, क्लिनिकल के नाम पे। क्या यह सही तरीका है? नहीं है। मेरा कॉलेज वालों से भी निवेदन है, ज़्यादातर बच्चे आपके कॉलेजों में गाँवों के आते हैं, किसान परिवार के आते हैं, वो जैसे तैसे करके आपको सत्तर अस्सी हज़ार रुपये देते हैं। आप उन सत्तर अस्सी हज़ार रुपये में भी आपका पेट नहीं भरता है। ऐसा आप बच्चों को क्या देते हो एक साल के अंदर कि अस्सी हज़ार रुपये दे दिए बच्चे ने फर्स्ट ईयर के, फिर भी आप उससे बस के नाम पे, क्लिनिकल के नाम पे, ड्रेस के नाम पे, प्रैक्टिकल के नाम पे, जबकि कोर्ट ने और राजस्थान की सरकार ने स्पष्ट मना कर रखा है कि आप फीस के अलावा कुछ नहीं ले सकते। तो क्या यह सही तरीका है? और इस बार हम इतना खतरनाक जो है ऐसे कॉलेजों के खिलाफ प्रोसेस शुरू करने वाले हैं कि अगले साल ऐसे कॉलेजों में एक सीटें नहीं भरने देंगे हम लोग। बच्चों के साथ अगर कोई कॉलेज गलत करेगा तो उस कॉलेज की सीटें खाली रहेगी, एक बच्चा भी नहीं आने देंगे हम। क्योंकि अगर आप बच्चों के साथ बुरा करोगे तो फिर हम आपके लिए बुरे हैं। अगर आप बच्चों के लिए अच्छा करोगे, बढ़िया पढ़ाओगे, हम आपके लिए अच्छे हैं। क्योंकि बच्चे आपको तो नहीं बोलते हैं, लेकिन हमें कॉल करके बोलते हैं कि सर मैं उस कॉलेज में पढ़ रहा हूँ और वह हमारे को परेशान कर रहे हैं, पैसे ले रहे हैं, ये वो। बच्चा हमें कॉल करके ठीक है रोता है, तो हमें दुख नहीं होगा क्या? ठीक है ना। तो इसलिए मैं सभी कॉलेज वालों को आगाह करना चाहता हूँ कि आप अपने व्यवहार के अंदर सुधार करें। बहुत बड़ी फीस है जीएनएम की, प्राइवेट कॉलेज में लगभग सत्तर पिचहत्तर हज़ार रुपये बच्चा एक साल की फीस देता है। ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज बच्चों मिल जाए सबसे सबसे अच्छी बात। गवर्नमेंट कॉलेज में चार हज़ार रुपये पाँच हज़ार रुपये फीस लगती है बेटा, ठीक है ना, बिल्कुल। लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज की मेरिट लगभग नब्बे प्रतिशत से ऊपर रहती है, पता है ना आपको। गवर्नमेंट कॉलेज लगभग नाइन्टी परसेंटेज से ऊपर पे मिलता है। अब जिनके साठ परसेंटेज है, पैंसठ है, सत्तर है, उसको तो प्राइवेट कॉलेज लेना मजबूरी है। विशेषकर आर्ट्स के जो बच्चे हैं ठीक है ना। अब वो तो कॉलेज मिलता है तो उसमें एडमिशन ले लेते हैं, लेकिन बच्चों की मजबूरी का फ़ायदा कॉलेज को नहीं उठाना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल। तो बेटा कॉलेज की चॉइस भर दो फटाफट, ठीक है ना। थोड़ी देर में लिंक चालू हो जाएगा। कॉलेज की चॉइस जब भी भरो तो पहले आपको गवर्नमेंट कॉलेज भरने हैं और बाद में बेटा आपको प्राइवेट भरने हैं। और अगर आप प्राइवेट में एडमिशन नहीं लेना चाहते हो तो गवर्नमेंट भर दो टॉप पे, है ना। हाँ, और बहुत सारे बच्चे हैं जिनको अभी तक किसी भी राउंड में कॉलेज नहीं मिला, वो भी ये काउंसलिंग करा सकते हैं। जिन्होंने पहले और दूसरे राउंड की काउंसलिंग नहीं कराई है वो भी ये काउंसलिंग करा सकते हैं। अब जिन्होंने कॉलेज ज्वाइन ही नहीं की, जिन्होंने पहले राउंड या दूसरे राउंड में कॉलेज तो मिल गई लेकिन कॉलेज ज्वाइन नहीं किया, तो क्या ऐसे बच्चे काउंसलिंग करवा पाएंगे? तो बच्चों देखो, आप ट्राई कर लेना, अगर आपको ऑप्शन दिख जाए तो आप अप्लाई करना। अभी ऑप्शन खुला नहीं है तो अभी कुछ बता नहीं सकते, है ना। जिन बच्चों ने फर्स्ट और सेकंड राउंड में कॉलेज मिलने के बाद कॉलेज ज्वाइन नहीं किया था, ऐसे बच्चे एक बार ट्राई कर लेना। अगर आपको ऑप्शन मिल जाए तो अप्लाई कर देना, और ऑप्शन नहीं मिले तो फिर थोड़ा इंतज़ार करना। हो सकता है लास्ट राउंड तक तो मौका मिलेगा। जिन्होंने भी कॉलेज ज्वाइन अगर नहीं भी किया है ना कॉलेज मिलने के बाद, तो भी उनको लास्ट तक मौका एक आध बार तो मिलेगा, है ना, क्योंकि इस बार सीटें बहुत ज़्यादा खाली है। क्या सर कॉलेज चेंज का ऑप्शन आएगा? कॉलेज चेंज, देखो बेटा, कॉलेज चेंज का जो ऑप्शन है वो तो नहीं आएगा, क्योंकि कॉलेज चेंज का मौका एक आध बार ही मिलता है। क्या सर हम कॉलेज को छोड़ सकते हैं, कॉलेज को रिजाइन कर सकते हैं क्या? अब बच्चों देखो, अगर कॉलेज रिजाइन के लिए आप raj GNM की ईमेल आईडी पे अगर ईमेल करते हैं कंटिन्यू, या वहां जाकर व्यक्तिगत अगर मिलते हैं और raj GNM वेबसाइट पर परमिशन दे देता है तो फिर रिजाइन कर सकते हो। अदरवाइज अगर आप कॉलेज छोड़ के आओगे तो कॉलेज वाले आपको डॉक्यूमेंट और फीस नहीं देंगे, वो लौटाएंगे नहीं फीस। डॉक्यूमेंट तो फिर भी चलो आप बोर्ड से निकलवा लोगे डुप्लीकेट, लेकिन फीस नहीं देंगे, फिर फीस भूल करके आपको आना पड़ेगा। तो इसलिए जीएनएम का कॉलेज मिलने के बाद आपको कॉलेज नहीं छोड़ना चाहिए, ऐसा मेरा आपको सुझाव है। ये दो तीन साल है निकल जाएंगे, जीएनएम पूरी हो जाएगी। अगर कॉलेज मिल गया है तो बेटा मत छोड़ो, ठीक है ना। लेकिन एक सुझाव मेरा बायो के बच्चों को है, आपको भले ही जीएनएम मिल रहा हो, भले ही आप काउंसलिंग करवा रहे हो, लेकिन साथ में बेटा बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी जरूर करते करते रहो। अभी एम्स का फॉर्म आया हुआ है, जितनी भी लड़कियां हैं वो एम्स का फॉर्म जरूर भरवाना बेटा, जो भी बायो की लड़कियां हैं। और जो लड़के हैं अगर वो एम्स पैरामेडिकल का फॉर्म भरवाना चाहते हैं तो भी फॉर्म आया हुआ है। और राजस्थान में बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा के फॉर्म मई में आएंगे। राजस्थान में भी जुलाई में बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम है। जिनको भी तैयारी करनी है वो अपने विजय एजुकेशन से जुड़ के शानदार तैयारी कर सकते हैं। साथ ही साथ बेटा मैं आपको बताना चाहता हूँ, अपने Vijay Education app के अंदर जीएनएम फर्स्ट ईयर का भी ऑनलाइन बैच चल रहा है। आपको अगर कॉलेज मिला हुआ है या आपको कॉलेज मिलता है तो आप जीएनएम फर्स्ट ईयर का ये कलाम टू जीरो बैच जरूर ज्वाइन करना, ठीक है ना। इसके अलावा बेटा जीएनएम सेकेंड ईयर का बैच भी Vijay Education app में चल रहा है और आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। और विजय परिवार कोई फीस नहीं लेता है बेटा, हम तो Vijay Education app का चलाने का जो सर्वर चार्ज आता है वही लेते हैं। हम इतनी कम फीस में पढ़ा रहे हैं। आज जिस कोर्स की फीस प्राइवेट कॉलेज वाले सत्तर हजार रुपये लेते हैं, हम उसको सात सौ नब्बे में पढ़ाते हैं, पूरा का पूरा, लाइन टू लाइन और पॉइंट टू पॉइंट। तो इसलिए आप Vijay Education app में जुड़िए और जीएनएम फर्स्ट ईयर की ऑनलाइन क्लासें देखते रहें, जिससे क्या होगा, कॉलेज में तो कई बार सिलेबस टाइम पे नहीं होता है, लेकिन यहाँ पूरा सिलेबस करवाएंगे, टेस्ट लेंगे, रिवीजन में भी मेन मेन चीज़ें जो है वो रिवीजन भी करवाई जाती है, ठीक है ना। ज़रूर आप Vijay Education app से ये बैच ज़रूर लें, मेरा निवेदन है। आप अगर इस बैच को ज्वाइन करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। साथ ही साथ आपका भाई, आपकी बहन, आपका कोई भी रिश्तेदार बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो आप उनको ज़रूर बोलिए, अपना Vijay Education app है और बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा की अपन इतनी अच्छी तैयारी कराते हैं कि कोई ना कोई गवर्नमेंट कॉलेज में या टॉप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ज़रूर दिला देंगे, ठीक है ना। बिल्कुल। तो बेटा आज के लिए इतना ही, फिर बोलूँगा छः अप्रैल से लेकर के नौ अप्रैल तक raj GNM की वेबसाइट पर आपके जीएनएम के जो हैं वो क्या भरे जाएंगे, ऑप्शन फॉर्म भरे जाएंगे। आप बेटा सबसे पहले जिन गवर्नमेंट कॉलेज में ज़्यादा सीट खाली है उनको टॉप पे भरना, फिर जिन प्राइवेट कॉलेजों के अंदर, जिन प्राइवेट कॉलेजों में बेटा कम खाली, देखो प्राइवेट कॉलेज कौन से भरने हैं, टॉप सिटी के और आईएनसी वाले, और जिनमें कम सीटें खाली है, जिनमें अगर मान लो कोई कॉलेज में तीस सीटें हैं और दस सीट खाली, तो ऐसे प्राइवेट कॉलेज टॉप पे भरो आप।
क्योंकि अगर किसी कॉलेज में कम सीट खाली है, इसका क्या मतलब है, बच्चा उसमें गया और उसमें रुक गया, मतलब कुछ फैसिलिटी थी तभी रुका। और एक कॉलेज में 60 में से 55 और 58 सीट खाली है, दो सीटों पे बच्चों ने एडमिशन लिया, मतलब उस कॉलेज में कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है, है कि नहीं? बिल्कुल। Vijay Education के हेल्पलाइन नंबर स्क्रीन पे दिख रहे हैं। कोई भी अगर नर्सिंग से रिलेटेड जानकारी लेनी हो तो आप व्हाट्सअप मैसेज करिए, ठीक है। काउंसलिंग के बारे में कोई भी सूचना चाहिए आपको तो बेटा जो 967272 वाले नंबर है इस पे आपको व्हाट्सअप मैसेज करना है, ठीक है ना? बिल्कुल जी। थैंक यू सो मच। जय हिंद और वंदे मातरम। थैंक यू बेटा, थैंक यू।